बिहार में बम्पर बहाली को देखते हुए देखिए नीतीश सरकार के तमाम विभागों को सक्रिय कर दिया गया है और ऐसे में तमाम विभाग जो है बम्पर बहाली को देखते हुए तैयारियां कर रहा है। देखिए इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, पाँच लाख से ऊपर सरकारी नौकरी और 11 लाख लोगों को साल भर में रोजगार मिलेगा। इसको देखते हुए सरकार लगातार बिहार की तैयारी कर रही है। ऐसे में बिहार में बम्पर नौकरी आने वाली है, नीतीश कुमार के निर्देश दिए गए हैं नीतीश कुमार के द्वारा और अब जाकर जिस तरीके से निर्देश दिए गए इसको देखते हुए पाँच लाख सत्रह हजार सरकारी नौकरी और ग्यारह लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा, ऐसा खबर आ रहा है। बिहार में वर्ष 2024-25 तक पाँच लाख सत्रह हजार सरकारी नियुक्तियों की जो है वो कहीं ना कहीं खबरें आ रही, जहां यह बताया जा रहा है कि यह तमाम नियुक्तियां जो है 2024 से 25 तक की जाएगी। इसे मिशन मोड में पूरा करने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया है। इसमें से दो लाख ग्यारह हजार नई नियुक्तियों के लिए अधियाचना नियुक्त जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो करने को लेकर नियुक्ति करने वाले विभिन्न आयोग को भेजी जा चुकी है। साथ ही अगले एक महीने में दो लाख चौंतीस हजार रिक्तियों की अधियाचना विभिन्न आयोग को भेजी जाएगी। अगले साल नियुक्ति को देखते हुए उसके लिए बहत्तर हजार और रिक्तियों को देखते हुए कहीं ना कहीं रिक्तियां होने का अनुमान है, जिसकी अधियाचना अगले वर्ष भेजी जाएगी। यह जानकारी सोमवार को मुख्यमंत्री कार्यालय के जनसंपर्क कोषांग ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दी है। बता दें दर्शकों को कि जिस तरीके से प्रेस विज्ञप्ति में बताया गया है कि सात निश्चय टू के देखा जाए तो अंतर्गत राज्य में पांच लाख सोलह हजार नियुक्तियां की जा चुकी है। इसके अतिरिक्त जो है एक लाख निन्यानवे हजार जो है कहीं ना कहीं नियुक्ति पत्र वितरण के लिए तैयार है और ऐसे में साथ ही पांच लाख सत्रह हजार रिक्तियों के विरुद्ध जो है नियुक्ति प्रक्रियाधीन है, यानी पांच लाख सोलह हजार एक लाख निन्यानवे हजार और पांच लाख सत्रह हजार कुल बारह लाख से अधिक सरकारी नौकरी देने का लक्ष्य वर्ष 2024 से 25 तक रखा गया। इस प्रकार जो है मुख्यमंत्री के सात निश्चय पार्ट टू के अंतर्गत देखा जाए तो 10 लाख नौकरी जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो कह सकते हैं सरकारी नौकरी देने का जो लक्ष्य है वो निर्धारित किया गया है। इसके बाद जो है उसे पार करते हुए कहीं ना कहीं वर्ष 2024 और 25 तक 12 लाख से अधिक लोगों को सरकारी नौकरी दी जाएगी। अब तक पाँच लाख सोलह हजार लोगों को सरकारी नौकरी दी जा चुकी है। इसके अतिरिक्त एक लाख निन्यानवे हजार सरकारी नौकरी के संबंधित जो है कहीं ना कहीं नियुक्ति के लिए प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है। अगले तीन महीने के अंदर नियुक्ति पत्र वितरित कहीं ना कहीं करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही सात निश्चय पार्ट टू के अंतर्गत दस लाख रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है। अब तक सात निश्चय पार्ट टू के अंतर्गत 22 लाख से अधिक रोजगार सृजित किए जा चुके हैं और आने वाले वर्ष को देखते हुए कहीं ना कहीं एक वर्ष में 11 लाख से अधिक रोजगार के अवसर सृजित किए जाएंगे। सात निश्चय पार्ट टू के 10 लाख सरकारी नौकरी और 10 लाख रोजगार देने का लक्ष्य कहीं ना कहीं रखा गया है। सुशासन के कार्यक्रम 2020 से 25 के अंतर्गत 15 दिसंबर 2020 में लागू सात निश्चय पार्ट टू के अंतर्गत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार देने का लक्ष्य निर्धारित किया था। इस संबंध में मुख्यमंत्री ने उप मुख्यमंत्री संबंधित विभागों के मंत्री, मुख्य सचिव संबंधित देखा जाए तो विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव सचिव के साथ बैठक कर आगामी एक वर्ष में लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बचे हुए नौकरी और रोजगार को कार्य योजना बनाकर मिशन मोड में पूरा करने का निर्देश दिया था। शिक्षा विभाग को देखते हुए दो लाख सत्रह हजार पाँच सौ इक्यानवे जो है कहीं ना कहीं खाली विभिन्न पदों को देखते हुए कहीं ना कहीं विभागों में जो अनुमानित खाली पद है उसको देखते हुए भरने की बातें कही गई थी। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग को देखते हुए पैंसठ हजार सात सौ चौंतीस, तो वहीं गृह विभाग में इकतालीस हजार चार सौ चौदह, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में पंद्रह हजार दो सौ चौदह, तो वहीं जल संसाधन विभाग में तेरह हजार सात सौ बारह, ग्रामीण विकास विभाग में ग्यारह हजार सात सौ चौरासी, समाज कल्याण विभाग में दस हजार आठ सौ चौवालीस, लघु जल संसाधन विभाग में पचहत्तर सौ अड़तालीस, परिवहन विभाग में पचहत्तर सौ इक्कीस, तो वहीं एस सी एस टी कल्याण विभाग में इकहत्तर सौ तिरसठ, विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी शिक्षा को देखते हुए छियासठ सौ अड़सठ, तो वहीं खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग बासठ सौ इकसठ, ऊर्जा विभाग में पचपन सौ तिरसठ, पंचायती राज में पचपन सौ इक्यावन, श्रम संसाधन में पाँच हजार उनचालीस, पशु एवं मत्स्य संसाधन को देखते हुए अड़तालीस सौ चौदह, तो वहीं सामान्य प्रशासन विभाग को देखते हुए अड़तीस सौ पैंतालीस, भवन निर्माण को देखते हुए अड़तीस सौ अट्ठाईस, तो वहीं ग्रामीण कार्य विभाग में तैंतीस सौ छियालीस, योजना एवं विकास विभाग में करीब देखा जाए तो इकतीस सौ अट्ठाईस, कृषि विभाग में तीन हजार पंद्रह, कैबिनेट को देखते हुए उनतीस सौ चौरानवे, तो वहीं पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में पच्चीस सौ बीस, पथ निर्माण विभाग में चौबीस सौ पैंसठ, सहकारिता विभाग में इक्कीस सौ छः, इसी तरह अन्य विभागों में भी पद रिक्त हैं और इसको देखते हुए कहीं ना कहीं बहालियां की जाएगी। देखिए जिस तरीके से नीतीश कुमार ने दस लाख रोजगार दस लाख नौकरी का वादा किया था, इसको देखते हुए अब जाकर सरकार तेज हो गई है, अनुशंसा भेज दी गई है तमाम विभागों को और जल्द से जल्द यह बहाली 2024 से 25 तक कर दी जाएगी। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।